हरगोन जी लेके ग्राम काटकूट के समीब एक सराफा व्यापारी से लूट की घटना हुई है जिसमें करीब 3-4 अग्याद बदमाशों ने व्यापारी और ड्राइवर के साथ मार पीट कर लूट की वारदात को अंजाम दिया और गटना मोगे से फरार हो गए है दरसल बढ़वा के 25 किलो मेडर दूर ग्राम काटकूट के समीब एक सराफा व्यापारी से लूट की घटना तब हुए जब व्यापारी पिपरी से वापस लौट रहा था मामले में एडिशनल S.P. जितेल सिंग पवार ने बताया कि सराफा व्यापारी सचिन सोनी ड्राइवर दिरेश वर्मा के साथ कार से वापस लौट रहे थे तबी अग्याद बनमाशों ने कार में रखा जेवराद का जोला चीन कर व्यापारी को गहल कर दिया आपको बता दे कि गटना में सचिन सोनी को गंबीर चोटे आई है जिने शाष की अस्पताल में इंदोर रैफर किया गया काटकुट चोकी के अतरगत लूर की गटना के बाद पुलिस मामले में पूस्ताच कर रही है हरगों से जैंत गुपतागी रिपोर्ट करके सामने गाड़ी रोपके लट्थ से और फालियों से गाड़ी पर हमला करके काइट वाह सब तोड़ दिया तो आपको मारा अंदर वेठे होते हैं तीन जने और में ड्रायविं पे था तो बाहर नहीं निकता बाहर निकता बाहर निकल गए कितना लोग ते हैं वो चार पान जने थे करें अब हमेजा याद नहीं है कहां गया था यह पिप्री बजार हर मंगलवार याद कितना जोकम दाई कितना माल ला इंदेबाद अब इंकम उनकी अपने पास तो यह इंकार बजार का समान रहता है मुला कहा राखा हुआ तो जोले कितना रहा है दो जोले के तो इनको यहां घर वालों को उन्हें नहीं लगा ना फौन सुनी जी ने सर काटकूट में लूट की घटना हुई है सर बताए सर किस प्रकार जांच की जारी क्या हो राख्री में थाना बल्वारा के अंतरगत काटकूट ग्राम के ओखरा से काटकूट के बीच में जो जंगल है वहां पर एक जो सचिन सूनी करके लोकल के जोहरी है उनके साथ एक लूट की घटना हुई है वो हाट बजार में जो है वो दुकान लगाया करते हैं और वो जब लौट रहते तो तीन-चार लोगों ने उनको गाड़ी रोख के और उनके साथ कुछ मार्पिट किया और उनके पास जो जो सब्सक्राइब करें और पास में लगें बेल आइकोन को दबाना जोड़ा था वो लेके चले गए और जर्मन चांड़ी जो हट बाजार में बेशते हैं उसका थेला था उनके पास वो उठाके लेके गए और उसी संबन में अभी हम लोगों का अपरात पर जीवत करके अनु बेल को बिना मुले